दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों एनसीएल टेक्नीशियन का रिजल्ट आ चुका है, शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की भी लिस्ट जारी हो चुकी है। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि किसका सिलेक्शन होगा और कौन बाहर होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं। जो 470 लगभग चार सौ सड़सठ है टोटल कैंडिडेट की लिस्ट आई है। मैं टेक्नीशियन इलेक्ट्रीशियन के बारे में बात करने जा रहा हूं दोस्तों, जिसके लिए अपने पास टोटल एक सौ सत्तर पिचहत्तर के आसपास सीट थी। तो उनमें से अब जिन कैंडिडेट का लिस्ट में नाम आया है वो बड़े कंफ्यूज है और कहीं डर सा उनके मन में है कि पता नहीं फाइनल सिलेक्शन में क्या होगा, हमारा फाइनल सिलेक्शन होगा कि नहीं। साथियों आज की इस वीडियो में मैं यही बात करने वाला हूँ। कंप्लीट आरक्षण की डिटेल के साथ मैं आपको इसमें बात करने वाला हूँ और बड़ा स्पष्ट रूप से हम आपको ये बताने वाले हैं कि यदि आप उस लिस्ट में इस सीरियल नंबर तक है तो आपके सिलेक्शन के चांसेज हैं। हम पूरा स्पष्ट इसमें करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, आपसे निवेदन रहेगा क्योंकि मैंने बहुत इस पर मेहनत की है। पूरा एनालिसिस करने के बाद ये सटीक वीडियो आपके सामने हम लेकर आए हैं, इसलिए हमारी इस मेहनत के लिए प्लीज़ आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मुझे पता है देखेंगे ज़रूर आप, और लाइक की उम्मीद आपसे मैं ज़रूर करूंगा। आइए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं अनरिजर्व कैटेगरी के बारे में। कोई डेटा नहीं, अपन स्क्रीन पर ही लिखेंगे, आपको यहीं से शो करना है। दोस्तों टोटल यहाँ पर एग्जामिनेशन की जो सीटें थी वो 16 थी, प्लस ई एंड एम यानी इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल की जो सीटें थी वो थी 57। टोटल सीटें बनी है 73। अब देखिए दोस्तों, बड़ा स्पष्ट रूप से मैं आपको बताऊं कि यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपने ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट नहीं लगाया तो सबसे पहले मैं जनरल, मैं दोस्तों इस वीडियो में कैटेगरी वाइज बात करूंगा कि आप इस कैटेगरी से है तो इस सीरियल नंबर तक आपके सिलेक्शन होने के चांसेज है। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं कि मान लीजिए आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आप किस सीरियल नंबर तक आते हैं तो आपके सिलेक्शन की चांसेज है। इस लिस्ट में बात कर रहा हूँ मैं, एक से लेकर के चार सौ सड़सठ नंबर जो सीरियल नंबर है ना वहाँ तक। अब देखिए यहाँ पर यदि आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो मैं आपके लिए बात कर रहा हूँ और इस कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों। यदि दोस्तों आप प्योरली जनरल से बिलोंग करते हैं और आपने कोई भी ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट नहीं लगाया था तो आप इस लिस्ट में यदि सीरियल नंबर एक से लेकर के 83 तक आते हैं तो आपके सिलेक्शन के चांसेज है मेरे भाइयों।
क्योंकि 73 सीटें थी, 10 कैंडिडेट हम एक्स्ट्रा लेकर चले हैं यहाँ पर। किसी भी कैंडिडेट का मान सकते हैं कि डॉक्यूमेंट में कोई ना कोई प्रॉब्लम होगा, या कुछ स्टूडेंट ऐसे ही एग्ज़ाम दे देते हैं, अंडर एज होते हैं, कोई ओवर एज होता है, कुछ भी मानकर चल रहे हैं। प्लस हमने यहाँ पर 10 कैंडिडेट किए हुए हैं, तो एक से लेकर के तिरासी तक आपका अगर आता है तो आप अनरिजर्व कैटेगरी में काउंट किए जाएंगे और आपके सिलेक्शन 100% होगा। अब रही बात ये कि इस एक से लेकर 83 के बीच में जो भी और आए कैंडिडेट उनका क्या होगा, तो दोस्तों वो सभी के सभी अनरिजर्व में ही काउंट किए जाएंगे। सबसे पहले मेरी बात ध्यान से सुन लीजिएगा। सीरियल नंबर एक से लेकर अगर 83 तक आप हो तो आपका सिलेक्शन श्योर है, कोई आपका सिलेक्शन नहीं रोक सकता। चाहे आप एससी से थे, चाहे आप ओबीसी से हो, चाहे आप एसटी से हो, ईडब्ल्यूएस है या आपका जनरल कैटेगरी है, आप सब के सब अनारक्षित कैटेगरी के तहत यहाँ पर भर्ती किए जाओगे। हालांकि जो कैटेगरी वाइज है आपको आगे बेनिफिट वैसे ही मिलते रहेंगे। यानी जैसे अभी अपन बात करें टॉपर जो है वो एससी का है यहाँ पर, ठीक है, तो उसको एज ए अनरिजर्व यहाँ पर सेलेक्ट किया जाएगा, लेकिन उसको भविष्य में जितने भी प्रमोशन वगैरह बेनिफिट है वो एससी कैटेगरी का ही मिलेगा। ध्यान से समझिएगा दोस्तों। तो ये हो गई अनरिजर्व कैटेगरी की बात, ठीक है। यानी अगर आपके 67 मार्क्स आए हुए हैं अनरिजर्व कैटेगरी में, जनरल कैटेगरी में, तो आपके सिलेक्शन की पूरी उम्मीद है, आपके सिलेक्शन के पूरे चांसेज हैं। दोस्तों अब मैं बात करता हूं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। देखिए टोटल जो यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट है ना, वो इन्होंने लगभग 34 कैंडिडेट बुलाए हैं, 34 कैंडिडेट, ठीक है ना। इसमें से 6 कैंडिडेट जो है वो तो अनरिजर्व कैटेगरी में चले जाएंगे, ठीक है। तो लास्ट अपने पास रह गए 28, ठीक है। हालांकि जो सीटें हैं वो ईडब्ल्यूएस की मात्र 17 सीटें हैं दोस्तों। कितनी सीटें हैं? 17 सीटें हैं। हमने एनालिसिस किया है 20 कैंडिडेट का। मान लेते हैं 3 कैंडिडेट का सर्टिफिकेट नहीं बना होगा, सर्टिफिकेट में एरर होगा, या ऐसे ही किसी ने ईडब्ल्यूएस भर दिया होगा। तो क्या बनता है यहाँ पर, ध्यान से समझिएगा मेरे दोस्तों। यदि आपके 60 नंबर है, प्राप्तांक की बात कर रहा हूँ मैं, 60 नंबर यदि आपके है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में तो आपके सिलेक्शन के पूरे चांसेज हैं। और यदि आप सीरियल नंबर 1 से लेकर के 301 के बीच में कहीं भी आते हैं तो आपके सिलेक्शन के पूरे चांसेज की उम्मीद है। यदि आप 302 के बाद हो ना तो आपका सिलेक्शन तब होगा जब आपसे आगे वाले का कोई डॉक्यूमेंट में एरर हो। लेकिन यदि 1 से लेकर के 301 नंबर सीरियल नंबर तक आपकी लिस्ट में कहीं भी नाम है, जैसे मान लीजिए दो सौ पचानवे नंबर पर आप हो, तो फिर आपके सिलेक्शन की 100% उम्मीद है, उम्मीद रखिएगा कायम। अब दोस्तों मैं बात करता हूं एससी के लिए। देखिए एससी के दोस्तों तेरह कैंडिडेट जो है ना वो तो जाएंगे अनरिजर्व कैटेगरी में, तो इनको तो छोड़ ही दीजिए, ठीक है, ये एससी की सीटों पर रिजर्व नहीं आएंगे। एससी की टोटल सीटें हैं पच्चीस, तो ये तेरह तो यहाँ चले गए। अब सुनिए मेरी बात, पच्चीस प्लस तेरह जोड़ लीजिए आप अट्ठाईस। दोस्तों या तो आप ऐसे काउंट करो कि एससी के यदि अट्ठाईस नंबर के बीच बीच में आपका कहीं भी आते हो, वन से लेकर के काउंट करना शुरू कर दो एससी कैटेगरी के, और आप यदि अट्ठाईस नंबर तक हो तो आपके सिलेक्शन के पूरे चांस है। पूरे क्या हंड्रेड परसेंट ही है, इसमें भी दो चार और जोड़ लीजिए, पैंतीस तक जोड़ सकते हो, क्योंकि दो चार स्टूडेंट नहीं भी जाते हैं। यानी एससी में रैंक आपका यदि एक से लेकर पैंतीस के बीच में कहीं भी है तो हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा। अब रही बात ये कि तेरह तो जनरल में चले गए अनरिजर्व कैटेगरी में, पच्चीस कैंडिडेट यहाँ पर रह गए, तो हमने पच्चीस की जगह इकतीस कैंडिडेट का यहाँ पर एनालिसिस किया है दोस्तों, ठीक है। यदि आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपके साठ मार्क्स बने हुए हैं पेपर में, हंड्रेड परसेंट चांसेज है सिलेक्शन के। और वही सेम सीरियल नंबर तीन सौ एक, एक नंबर से लेकर के तीन सौ एक नंबर सीरियल नंबर के बीच में आप कहीं भी हो एससी से, तो हंड्रेड एंड सेवन परसेंट आपका सिलेक्शन होगा। एससी कैटेगरी की बात कर रहा हूँ फिर ये साथियों मैं यहाँ पर, ठीक है, समझ गए होंगे। जो अनरिजर्व कैटेगरी में चले गए ना वो पच्चीस सीटों को ख़राब नहीं करेंगे, ये ध्यान रखना। तो एससी की पच्चीस सीटें सेफ है अभी भी, यानी ऊपर के जो तेरह है उनको छोड़ दो, और उसके बाद भी आप यदि पच्चीस में आते हो, यानी टोटल सॉरी अट्ठाईस नहीं अड़तीस बनता है, सॉरी मैंने कैलकुलेशन गलत कर दिया, पच्चीस प्लस तेरह अड़तीस होता है। तो इस अड़तीस यानी लगभग आप चालीस पैंतालीस तक भी आते हो ना एससी में, तो आपके सिलेक्शन के पूरे चांसेस बनेंगे। दोबारा बता देता हूँ, साठ नंबर आपके प्राप्तांक है या एक से लेकर तीन सौ एक नंबर तक आप कहीं भी हो उस लिस्ट में, तो आपके हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के चांसेज है। दोस्तों अब मैं बात करता हूँ ओबीसी के लिए। देखिए भाई ओबीसी के दोस्तों तैंतालीस कैंडिडेट तो है अनरिजर्व कैटेगरी में, इनको तो आप छोड़ ही दीजिए। टोटल ओबीसी की सीटें हैं यहाँ पर पच्चीस। दोस्तों हमने जो एनालिसिस किया है वो किया है अट्ठाईस कैंडिडेट का, ठीक है, तिरालीस चले गए अनरिजर्व कैटेगरी में, उसके बाद की बात कर रहा हूँ मैं, या फिर क्या करना है पच्चीस प्लस तिरालीस जोड़ लीजिए, ये आपकी सीटें हैं। यानी इन तैंतालीस को निकालने के बाद यदि आप पच्चीस के रैंक में और आते हो तो आपके सिलेक्शन के पूरे चांसेज है, या फिर ये आप जोड़ लीजिए, इसको कितना बनेगा ये अड़सठ। तो आप ऊपर से ओबीसी में यदि अड़सठ रैंक में कहीं भी आते हो तो आपके सिलेक्शन के पूरे चांसेज हैं। नहीं तो आपको मैं सीधा सीधा सीरियल नंबर बताता हूँ, एक से लेकर के यदि एक सौ अट्ठाईस नंबर सीरियल नंबर तक आपका नाम है ना, तो सिलेक्शन हंड्रेड एंड टेन परसेंट होगा, मैं गारंटी और दावे के साथ कहता हूँ दोस्तों।
रिटर्न मार्क्स की मैं यदि बात करूं तो पैंसठ नंबर है। यदि आपके 65 मार्क्स आए हुए हैं तो 110 परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सीरियल नंबर एक से लेकर के 128 के बीच में कहीं भी हो तो आपका पूरा पूरा सिलेक्शन होगा, 100 परसेंट चांसेज है, कोई नहीं रोकने वाला है। अब मैं बात करता हूं दोस्तों एसटी की, तो एसटी का एक कैंडिडेट तो अनरिजर्व में चला गया, सीटें हैं चौंतीस, यानी एसटी के टोटल 35 कैंडिडेट लगेंगे। एक तो अनरिजर्व में गया और चौंतीस रिजर्व सीटें हैं वो होगी, ठीक है, टोटल 34 सीटें हैं। अब आप ये कर सकते हो दोस्तों, या तो काउंट कीजिए ऊपर से एक से लेकर 35, यानी एसटी में यदि आपकी रैंक 35 के अंदर अंदर है टोटल एसटी की काउंट कर लो तो आपके सिलेक्शन होने के चांसेज है। अदरवाइज़ मैं आपको मार्क्स और नंबर बता देता हूँ, वो आप देख लीजिए यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपके बनेंगे ना वो बनेगा 53 मार्क्स। यदि पेपर में आपके रिटर्न एग्जाम में तिरपन नंबर आए हैं सौ में से तो आपका 110 परसेंट सिलेक्शन होगा, कोई नहीं रोकेगा। यदि मैं बात करूं सीरियल नंबर की तो लिस्ट में एक से लेकर के तीन सौ पचानवे नंबर सीरियल नंबर तक आप कहीं पर भी हो ना तो 110 परसेंट आपका सिलेक्शन होगा, कोई आपको सिलेक्शन से रोक नहीं पाएगा। एसटी की बात कर रहा हूँ मैं, यानी अब किसी का 400 नंबर पे जैसे नाम आया मान लो, तो उसका तो भाई तब होगा जब आगे वाले का किसी का डॉक्यूमेंट सही नहीं हो। लेकिन यदि आप एक से लेकर के तीन सौ पचानवे नंबर तक आते हैं तो 110 परसेंट आपका सिलेक्शन होगा। समझ गए होंगे। एक बार फाइनली मैं सबका दोबारा बता देता हूं दोस्तों, ठीक है। अनरिजर्व कैटेगरी वाले जो है वो है एक से लेकर के तिरासी नंबर तक, इसमें कोई भी आ गया हो वो अनरिजर्व में जाएगा, अपनी अपनी सीटें अभी सेफ है। यानी यहाँ पर एस सी एस टी जो भी जिस कैटेगरी का भी है उसकी अपनी सीट अभी भी सेफ है। चलिए मैं बात करता हूँ ई डब्ल्यू एस की अब यहाँ पर। तो ई डब्ल्यू एस के लिए यदि आप एक से लेकर के 301 नंबर के बीच में कहीं भी आते हैं तो आपका 100 परसेंट सिलेक्शन होगा। बात करता हूँ मैं एस सी के लिए दोस्तों, तो एक से लेकर के 301 नंबर वही एस सी का है, इनके बीच में आपकी कहीं पर भी रैंक है तो आपके सिलेक्शन के पूरे चांसेज है, 110 परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। ओबीसी के लिए मैं बात करूं दोस्तों तो एक से लेकर के जो ओबीसी का सीरियल नंबर बनेगा वो है 128 तक। एक सौ ले, एक से लेकर के 128 तक आपका यदि सिलेक्शन सीरियल नंबर लिस्ट में हो तो आपका 100 परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। और एसटी के लिए मैंने बता ही दिया सब लास्ट में अभी आपको बताया ही है कि एक से लेकर के तीन सौ पचानवे नंबर तक अगर आपका सीरियल नंबर कहीं पर भी है तो हो जाएगा। यदि मैं मार्क्स की बात करूं दोस्तों तो अनरिजर्व कैटेगरी जो है उसके 67 मार्क्स है दोस्तों। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी जो है उसके 60 नंबर है, यानी ईडब्ल्यूएस वालों में 60 का सिलेक्शन हो रहा है।
और एससी में यदि मैं बात करूं सिलेक्शन की दोस्तों, तो एससी में भी साठ नंबर वाले का ही सिलेक्शन हो रहा है। एसटी में मैं बात करूं तो तिरपन नंबर वाले का सिलेक्शन हो जाएगा, यानी तिरपन से कम किसी के है ना तो दिक्कत होएगी। और ओबीसी के लिए मैं बात करूं तो ओबीसी का जो रिटर्न एग्जाम में मार्क्स बन रहे हैं वो है पैंसठ, यानी ओबीसी में किसी के चौंसठ, तिरसठ, बासठ है ना तो उसका थोड़ा सा रिस्क लग रहा है। लेकिन यदि आपके छियासठ, सड़सठ, अड़सठ नंबर भी है तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट सिलेक्शन होगा, कोई आपका सिलेक्शन नहीं रोक पाएगा दोस्तों, ठीक है। तो फुल एंड फाइनल ये था मेरी तरफ से एनालिसिस। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, आगे अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करें।